जय हिंद दोस्तों, आज के एक और इस नए वीडियो में हम समझेंगे gratuity के विषय में। इस वीडियो में हम समझेंगे कि आखिर ये जो gratuity है इसका मतलब क्या होता है, gratuity कब और किसको दी जाती है और gratuity को कैसे कैलकुलेट किया जाता है। ये सभी जानकारियां आज के इस वीडियो के माध्यम से आपको मिलने वाली हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और जानते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो gratuity है ये ऐसे लोगों के लिए बनाया गया है जो किसी कंपनी के अंदर एक लंबे समय से काम कर रहे हैं। वो लंबा समय पांच साल से स्टार्ट होता है, यानी कि कोई भी ऐसा वर्कर, कोई भी ऐसा एम्प्लॉय जो किसी कंपनी में पिछले पांच साल या पांच से ज्यादा सालों से रेगुलर काम कर रहा है, रेगुलर जॉब कर रहा है, ऐसे लोगों के लिए इस gratuity को लाया गया एक बोनस के तौर पर, एक कह सकते हैं रिवॉर्ड के तौर पर उनको एक पैसे का एक अमाउंट दिया जाता है gratuity के तौर पर। दोस्तों gratuity के लिए एक एक्ट बना हुआ है, इस एक्ट का नाम है पेमेंट gratuity एक्ट 1972। इसके तहत कोई भी ऐसी कंपनी जिसमें 10 या 10 से ज्यादा वर्कर काम कर रहे हैं और उनमें कोई भी ऐसा वर्कर है जिसने उस कंपनी में पांच साल निरंतर काम किया है बिना किसी ब्रेक के या पांच से ज्यादा साल तक काम किया है, उसको कंपनी को gratuity देना अनिवार्य है, उसको gratuity देनी ही होगी, उसके लिए ये मैंडेटरी है उस एक्ट के तहत जिसका नाम है पेमेंट्स gratuity एक्ट 1972। दोस्तों वो कंपनी कोई फैक्ट्री हो सकती है, कोई गवर्नमेंट रिलेटेड हो सकती है, जैसे कोई कोल माइन हो सकती है, कोई ऑयल फील्ड हो सकता है, कोई गवर्नमेंट का सेक्टर हो सकता है जैसे इंडियन रेलवे हो गया, या कोई प्राइवेट कंपनी हो सकती है, कोई मॉल, कोई बड़ी शॉप, कोई भी ऐसी जगह जहां पर 10 से ज़्यादा लोग काम कर रहे हैं और किसी व्यक्ति ने वहां 5 साल से निरंतर काम किया है, तो gratuity के तौर पर उसको जो अमाउंट है, जो पैसा है, उसको मिलना कंपलसरी है। दोस्तों यहाँ पर भारत के अंदर जो gratuity है वो टैक्स के दायरे में आती है, लेकिन अगर 20 लाख तक का अमाउंट इस gratuity के तौर पर मिलता है तो उस पर कोई भी टैक्स नहीं लगेगा। 20 लाख से ऊपर आपको gratuity पर टैक्स देना होता है। अब बात करते हैं कि ये gratuity हमको कब दी जाती है। तो gratuity यहां पर जब भी कोई एम्प्लॉय अपनी एम्प्लॉयमेंट को एंड करता है, यानी कि वो जहां काम कर रहा है उस जॉब को जब वो खत्म करता है, बंद करता है, तब दी जाती है। वो कंडीशन इनमें से कोई भी हो सकती है, जैसे वो रिटायरमेंट लेगा तब भी gratuity ले सकता है, वो अगर रिजाइन करता है तब भी gratuity ले सकता है, वो अगर किसी तरीके से पास अवे हो गया यानी कि उसकी डेथ हो गई है तब उसको gratuity मिलेगी, उसको कोई डिजीज, कोई बीमारी हो गई है तब वो gratuity के लिए क्लेम कर सकता है, उसको एक्सीडेंट के चलते कोई प्रॉब्लम हुई है जिससे वो नौकरी नहीं कर पाएगा तब भी वो gratuity ले सकता है। तो ऐसे इन इन कंडीशंस में वो gratuity के लिए क्लेम कर सकता है। अब जानते हैं कि ये जो gratuity है इसको कैलकुलेट कैसे किया जाता है।
दोस्तों इसके लिए पहले से ही फॉर्मूला बना हुआ है। इस फॉर्मूले के तहत जो gratuity है उसमें आपकी जो बेसिक सैलरी रहती है और जो आपका डीए रहता है, डियरेंस अलाउंस, ये प्लस होता है और इसके बाद इसको 15 से मल्टीप्लाई किया जाता है। प्लस इसमें आपने जो टेन्योर कंप्लीट किया है, कितना साल आपने उसमें काम किया है, उसको मल्टीप्लाई किया जाता है और इस सब को डिवाइड किया जाता है 26 से। 26 का मतलब है मंथ में आपके चार जो संडे होते हैं उसको हटाकर जो 26 दिन बचते हैं उससे इस पूरे कैलकुलेशन को डिवाइड किया जाता है और उसके बाद जो भी अमाउंट निकल के आता है वो आपका gratuity अमाउंट होता है जो कि कंपनी को आपको देना होता है। Gratuity कंपनी का जो एम्प्लॉयर होता है उसकी देनदारी होती है, उसकी लायबिलिटी होती है, उसको वो देना होता है कंपनी की तरफ से। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं अब आपको समझ में आ गया होगा कि आखिर ये gratuity क्या है, किसको ये दी जाती है, क्यों दी जाती है। और ऐसी इंफॉर्मेशनल वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।